जिंदगी की राह में कहीं खो गया है इंसान, मंजिल मिल जाएगी जरा खुद को तो पहचान। हौसलों को कर बुलंद, पूरे होंगे अरमान। ऊंचे हों विचार, मुश्किलों में हो मुस्कान। राजयोग के राज को जान, जिंदगी बने आसान, जिंदगी बने आसान, जिंदगी बने आसान।
नमस्कार, omshanti. आपका हमारे शो Zindagi Bane Aasaan में स्वागत है। तो दोस्तों, आपकी ज़िंदगी को आसान बनाने की हमने एक जिम्मेदारी ली है। इस रिस्पॉन्सिबिलिटी को निभाते हुए हमने ये श्रृंखला शुरू करी है जहाँ पे हम आप ही के लिखे हुए प्रश्नों का उत्तर देते हैं। हमारे साथ हैं doctor Girish Patel. A very warm welcome to you sir.
Om Shanti.
Om Shanti. Sir, हम अभी बात कर रहे थे, काफ़ी जो हमारे को प्रश्न आए हैं दर्शकों की तरफ से, वो आए हैं मोस्टली सक्सेस और गोल्स के ऊपर।
मैं उसके हम्म, हम्म, हाँ हाँ
तो ऐसे ही कुछ प्रश्न हमारे हैं जो अभी हमने उत्तर नहीं दिए एंड काफ़ी सिमिलर भी रहते हैं क्वेश्चंस।
जी हाँ।
तो हम क्या करते हैं कि वही जो दो तीन सिमिलर क्वेश्चंस हैं उनका एक हम क्वेश्चन ले लेते हैं ताकि बाकियों को भी उनका उत्तर मिल जाए।
एक एक चुन लेते हैं, हाँ, उत्तर मिल जाए। हाँ।
तो एक हमारे पास और कुछ क्वेश्चंस हैं जो हम अभी डिस्कस कर लेते हैं।
या या डेफिनेटली you can.
तो आज जो हमारे पास प्रश्न आए हैं, अ, पहला प्रश्न आता है, इनका नाम है रवि, ये दिल्ली से लिखते हैं।
हम्म हम्म हम्म
ये कह रहे हैं कि मैं एडमिनिस्ट्रेशन में काम करता था, काफ़ी ऊंची पोजीशन पे था, जनरल मैनेजर, अ, लेकिन कोई केस हुआ कंपनी में जिसमें मुझे फंसा दिया गया, उसकी वजह से मैं काफ़ी डिप्रेशन में रहा।
हम्म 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 हम्म
अभी वो केस क्लियर हो चुका है, लेकिन फिर भी क्योंकि मेरी काफ़ी इंसल्ट हुई है ऑर्गेनाइजेशन में, मैं वापस नहीं जा सकता, जिसकी वजह से अभी मेरे पास जॉब भी नहीं है।
करेक्ट। हम्म हम्म
आगे मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा कि मैं क्या करूं।
हम्म
मैं घर पर हूँ, जिम्मेवारी है, बीवी है, बच्चे हैं, आगे मैं क्या करूं, कुछ आप मुझे गाइड करें।
हम्म अच्छा, करेक्ट। इसमें इनको ने रवि जी को पहला तो मैं यही एडवाइस दूंगा कि डिप्रेशन से बाहर आ जाओ, क्योंकि अभी तो क्लियर हो गया ना।
हम्म।
उसमें भला आपके ऊपर लोगों ने गलत गलत बातें बोली, कुछ इंजाम लगाए, कुछ भी हो सकता है, परंतु अभी आप क्लियर हो गए तो इससे उल्टा खुश होना चाहिए।
हाँ जी। हम्म। हम्म।
नहीं, अगर अभी भी आपके ऊपर कुछ ऐसा होता कि भी आप दोषी हो, ये सजा हो गई, कुछ फाइन हो गई, तब तो हम मान सकते हैं कि गलत तरीके से आपको फंसाया गया है और वो रियल कुछ नहीं निकला और कुछ तो आपको सजा हुई है ना, अभी नहीं हुई तो बहुत खुश होना चाहिए, पहला ये है ना, डिप्रेशन से बाहर आ जाओ।
हम्म। हाँ जी। हम्म। हम्म, हम्म, हम्म। हम्म। हाँ जी। हम्म, हम्म, हम्म। हम्म।
ये नहीं कि मेरा इतना टाइम तो वेस्ट हो गया।
हम्म।
आज कई बार हो सकता है अभी कोई बीमारी हो, फॉर एग्जाम्पल कि भी उनको कैंसर हो गया होता और छह साल तक कैंसर के साथ स्ट्रगल करनी पड़ी, उसके बाद कैंसर क्योर हुआ, तो क्या वो कैंसर को दोष देते हैं?
हम्म, हम्म, हम्म। हम्म। हम्म।
नहीं देते ना, उससे भी ज्यादा कष्ट सहन करना पड़ा होता है, है ना।
हम्म, हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
तो एक तो यहाँ भी खुश होने का कारण है कि भी मैं खुश हूँ, और कुछ कर सकते तो करे, अगर उनके लिए कोई ऐसा तरीका हो कि वो वापस उन लोगों को प्रूव करके देखो ये मेरा इतना टाइम वेस्ट हो या कुछ लीगल ऑप्शंस हो तो ठीक है, और अगर लीगल ऑप्शंस नहीं है तो फिर कोई चिंता की बात नहीं।
हम्म। हाँ जी। हम्म, हम्म।
एक बार अगर डिप्रेशन से बाहर आ गए फिर बहुत सारे ऑप्शंस हैं।
हम्म।
उनकी बात ठीक है कि वापस उस ऑर्गेनाइजेशन में नहीं जाना चाहते हैं ना, क्योंकि वो सब कुछ याद आएगा उनको, तो और कहीं जॉब ढूंढने की कोशिश करे, चाहे उसमें कम भी सैलरी है, है ना, परंतु उनकी जो एक्सपर्टी है वो यूज हो रही है तो अच्छा है।
हम्म, हम्म। हम्म। हम्म, हम्म। हम्म। हम्म।
या तो और एक जो बहुत अच्छा ऑप्शन हो सकता है कि वो सेल्फ डेवलपमेंट के लिए कुछ करे, जैसे सेल्फ डेवलपमेंट की किताबें पढ़ सकते हैं, कुछ टेक्निक्स अपना सकते हैं, योगा सीख सकते हैं, या और एक अच्छा सा तो है कि वो मेडिटेशन भी कर सकते हैं, है ना।
हम्म, हम्म। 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 हम्म, हम्म, हम्म।
और अभी फ्री टाइम है तब तो उल्टा वो मेडिटेशन में दिन के दो तीन घंटे भी लगा सकते हैं।
हम्म, हम्म, हम्म।
और जैसे भी ये बोल रहे हैं ना, तो मुझे एक एग्जाम्पल याद आया।
हम्म।
ये ना महाराष्ट्र में ही एक राजयोग सेंटर पर एक बैंक के मैनेजर थे, है ना, उन पर ऐसे ही झूठा केस हो गया और उनको टर्मिनेट कर दिया गया।
अच्छा। हम्म। अच्छा। हम्म। हम्म, हम्म।
फिर चाहे वो क्लियर हुआ केस, लेकिन अभी तब तो एकदम फ्री थे, तो वो सेंटर पर आने लगे।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हम्म।
और फिर सेंटर पर भी ना कहीं सारी चीजें होती है कि सेंटर का लिटरेचर संभालना है, सेंटर का और कॉरेस्पॉन्डेंस होता है, जब क्लास पूरा होता है तब लोगों को कुछ चीजें देनी है, ऐसे वो जो ऑफिस वर्क है ना वो करने लगे।
हम्म, हम्म, हम्म। हम्म। अच्छा।
और करीब छः आठ महीने में तो वो आवश्यकता बन गए।
हम्म, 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 हम्म।
अगर वो नहीं आते तो बहनें पूछती कि ये भाई जी क्यों नहीं आए, है ना।
हम्म, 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 हम्म।
और यहाँ तक कि क्योंकि वो बैंकर थे ही, तो आगे चल के बहनों ने सेंटर का अकाउंट भी उनको दे दिया कि आप इस अकाउंट को संभालो।
हम्म।
तो उन्होंने खुद एक बार अपना एक्सपीरियंस सुनाया कि भाई ये जो मेरे पे गलत इल्जाम लगा और मुझे बैंक से टर्मिनेट कर दिया गया तो अच्छा हुआ।
अच्छा। हम्म। हाँ जी। हम्म। हाँ।
कि मुझे आगे बहुत अच्छी राह मिल गई और मैं बहुत खुश हूँ।
हम्म।
आज तो करीब 80 साल के, फिर भी ये सब काम करते हैं वो,
अच्छा। अच्छा, ओके। हम्म, हम्म।
है ना। तो ये भी एक अच्छा सा ऑप्शन हो सकता है।
हम्म। एंड इनफैक्ट मुझे लगता है कि जैसे इन्होंने भी बताया डिप्रेशन जो इनको हुई है, प्लस इनकी इंसल्ट जो ये बता रहे हैं, तो, अम, अगर तो हम ये भी सोचें कि थोड़ा ब्रेक ले लें, ट्रैवल करें, नए लोगों से मिलें, तो वो ना एक एनवायरनमेंट भी चेंज हो जाता है उससे।
हम्म, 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 मिले, हाँ, हाँ, चेंज हो जाएगा। हाँ, वो तो ठीक है, वो तरीके ढूंढने हैं, क्योंकि कई बार तो क्या है कि भी गलत भी तो कोई लोग हमको नीचा दिखाते हैं ना,
हाँ। हम्म। और मेरे ख्याल से कई लोग हमें जैसे टॉन्ट मारते हैं, वो एनवायरनमेंट हमें चेंज करना बहुत ज़रूरी होता है कुछ टाइम के लिए, ताकि वी चार्ज आवरसेल्व्स।
जरूरी है। हाँ, दूसरा एक अप्रोच, हाँ जी, जी, हाँ, दूसरा एक अप्रोच ये हो सकता है कि भी कहीं मेरा कर्म का कुछ हिसाब होगा, चाहे पता नहीं है हमें, कुछ पता नहीं है इस जन्म में, तो पास्ट बर्थ में कुछ तो ऐसा हुआ था कि जो कर्म का हिसाब यहाँ पर बैलेंस्ड हो गया मेरा, है ना।
हम्म। हाँ। हाँ। हम्म, हम्म। हम्म, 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 हम्म।
भले उसमें सफर करना पड़ा, कोई बोले कि मुझे क्या मालूम, सफर करना पड़ा, परंतु शायद वो मेरा कर्म का हिस्सा बैलेंस हो गया।
हाँ जी। हम्म।
और जो पॉजिटिव बात है कि अल्टीमेटली सब कुछ क्लियर हो गया है।
हम्म। हाँ जी, हाँ जी। सो अल्टीमेटली हाँ, इनफैक्ट सीरियसली अगर हम बाहर आ गए हैं, all is well that ends well, it's very important.
हम्म, हाँ, हाँ, अभी ना वो मन में रख के उसको पकड़ के नहीं रखना है।
Hmm. Let go.
आज बहुत बड़ी दिक्कत ये होती है कि व्यक्ति ना उन चीजों को पकड़ के रखता है कि इसने मुझे ये बोला, इसने ऐसा बोला, इसने ऐसे नीचे दिखाया, इसने ऐसा ब्लेम किया, अभी मैं क्या करूं, मेरे को बदला लेना ही है उसका, मुझे उसके अलावा कोई रास्ता नहीं।
Hmm. Hmm, hmm. Hmm, hmm, hmm. Revengeful, हाँ।
हाँ, तो वो नहीं कि कहीं कुछ न कुछ होगा, at least you let go.
Don't hold on to it. हाँ, it, हम्म।
Legal option है तो और बात है, लेकिन कई बार ऐसे केसेस में दूसरे लीगल ऑप्शंस न भी हो, तब फिर वो लेट गो करने में ही फायदा है।
हाँ, हाँ जी। फायदा है।
और अब जैसे वो अच्छी पोस्ट पे है तो फाइनेंशियल ज्यादा दिक्कत ना भी हो तो, तो सेल्फ डेवलपमेंट में टाइम लगाए।
हम्म। हाँ जी। हम्म, हम्म। एंड मेरे को ऐसा फील ये भी होता है कि एक तो डिप्रेशन वाली जो चीज़ है कि इंसल्ट हुई, वो एनवायरनमेंट ऐसा रहा, पोजीशन ऐसी रही, it is just a phase.
हम्म,
And I think जब कल कोई निकलेंगे इस चीज़ से, then he will be a stronger person, because time does not remain the same.
correct है, हाँ, हाँ। person, हाँ, Same, हाँ,
तो जब ये आगे जाके अपना थोड़ा सा इनको यहाँ पे एफर्ट करना पड़ेगा, अ, हालांकि हाँ एकदम वॉलंटरीली नहीं आता है, क्योंकि आई थिंक मैंने कहीं डिप्रेशन के जो पेशेंट्स हैं उनसे बात भी करी है, उस टाइम पे होता ही है कि आप कर ही नहीं पाते, you are not in that state of mind.
बड़े, हाँ, हाँ, और स्ट्रॉन्गर पर्सन के रूप में उभर आए वो। हाँ, हाँ, हाँ। hmm, hmm, hmm,
But अगर ये थोड़ा सा एफर्ट करें, जाएं, मिले दूसरों से, नए लोगों से बात करें, अपॉर्चुनिटीज़ भी मिल सकती हैं कॉन्टैक्ट्स के थ्रू।
हम्म, हाँ, हाँ, करेक्ट, हम्म, हम्म, हम्म,
कुछ नया आप जॉब अगर चेंज करेंगे, you will definitely come back stronger. And जब केस ही नलिफाई हो गया है and everything is fine, then तो there is nothing to worry.
स्ट्रॉन्गर, हाँ, हाँ, fine, हाँ, to worry about it, true, true,
Hmm, hmm. तो आई थिंक ये रवि जी का क्वेश्चन है, एंड, uh, I hope Ravi ji आपका हमने क्वेश्चन अच्छे से आंसर कर दिया होगा। अगर कुछ और भी आपको लगता है कि आप, uh, अटक रहे हैं लाइफ में या कुछ आपको और हेल्प चाहिए, हम डेफिनेटली आप लिखिए, हम उसको ज़रूर, uh, we'll take it up in our next episodes.
in episodes.
अम, हमारे पास नेक्स्ट क्वेश्चन जो आया है वो आया है एक लेडी है, अ, इनका नाम है अनीता। ये कहते हैं कि मैं 18 साल की थी तो मेरा एम था कि मैं प्रोफेसर बनूं।
हम्म। हम्म हम्म हम्म
आज मैं 50 इयर्स की हूँ और मैं एक कंसल्टेंसी चला रही हूँ, ट्रेनिंग कंसल्टेंसी, लेकिन मेरा जो प्रोफेसर बनने का एम था वो रह गया और आज मुझे काफ़ी रिग्रेट होता है, फ्रस्ट्रेशन है कि मैंने एक एम बनाया था लेकिन I was not able to fulfil because of my family circumstances.
हम्म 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 Hmm hmm.
What should I do?
नाम क्या है?
इनका नाम है अनीता।
अनीता। हाँ, देखो अनीता जी को मैं ये बताना चाहता हूँ कि ये स्टेटिस्टिक्स है वास्तव में, इस पर रिसर्च हुई है।
हम्म। हम्म। हाँ जी। हम्म, हम्म।
आपको विश्वास नहीं आता हो तो प्रैक्टिकली जाके पूछना कि जो करीब 60 इयर्स के हो चुके हैं उन लोगों को पूछा गया कि भाई आप जब करीब 20 साल के थे तब आपने जो एम्स बनाए थे, क्या आपको लगता है कि वो एम कुछ हद तक भी आपकी फुलफिल्ड हुए?
हम्म, हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हाँ जी। हम्म। हम्म। हम्म।
तो ऑलमोस्ट 64% ने कहा नहीं हुए,
हम्म, हम्म।
है ना। थोड़े से ही थे कि जो उस समय जो उन्होंने गोल बनाए थे उसी एरिया में वो आगे बढ़े हैं।
हम्म, हम्म।
ऑलमोस्ट 64% उसमें कुछ और ही कर रहे हैं अभी।
हम्म, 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 हम्म।
तो ये तो पक्का समझ लेना है कि भी ये लाइफ में प्रैक्टिकली होता नहीं है।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म, हम्म।
नहीं, क्या बोलेंगे उसको कि भी एक जीवन का ये खेल है कि प्रैक्टिकली हम चाहते हैं वैसा नहीं होता है।
हम्म, हम्म, हम्म। बिल्कुल, हाँ जी।
और इनके केस में तो है ना, वो कंसल्टेंसी चला रहे हैं, चाहे प्रोफेसर नहीं बने परंतु ये कंसल्टेंसी को हायर लेवल पर ले जाओ तो प्रोफेसर से भी अच्छा है कुछ।
हम्म, हम्म। हम्म। हम्म, हम्म, हम्म। हम्म, हम्म, हम्म। एंड इन फैक्ट कहीं इंस्टीट्यूट्स में ना गेस्ट लेक्चरर चाहिए होते हैं।
हाँ, होते, हाँ, हाँ।
तो अगर इनकी फील्ड ही ट्रेनिंग है और इनकी फील्ड है जहाँ पे ये खुद की एक अपनी कंसल्टेंसी रन कर रही हैं, तो डेफिनेटली अगर ये जाके भी बात करें क्योंकि इनकी क्वालिफिकेशन है अच्छी, she can always be as a guest lecturer, as a professor, visiting professor.
हम्म, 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 बट तभी अच्छा। हम्म, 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 हम्म। हाँ, हाँ, visiting professor बन सकते हैं, हाँ।
तो भले ही आप पैसे के लिए ना करें, एक आपका एम जो था वो आपका फुलफिल हो सकता है।
मैं करो, हाँ, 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 कि मुझे सिखाना है, है ना, वो आपका फुलफिल्ड हो सकता है और बहुत मुश्किल नहीं है।
हम्म, हम्म। हम्म। हम्म, हम्म, हम्म।
यहाँ भी मोस्ट इम्पोर्टेंट कि आप डिजेक्टेड फील नहीं करो, है ना।
हाँ बिल्कुल, ये बहुत इम्पोर्टेंट बात है।
हाँ, ये नहीं सोचो कि भी मुझे कुछ मिला नहीं है ना, आपको मिला है और ये आमतौर पर बहुतों के साथ होता है।
हाँ, हाँ जी। हम्म। हम्म, हम्म, हम्म।
आप तो करीब कहीं कहीं नज़दीक हो और अब सिर्फ जैसा आपने भी कहा वो एफर्ट करनी पड़ेगी थोड़ी, हाँ, कि और सिखाते ही रहो, उसका अंत ही नहीं है।
हम्म, हम्म। बहुत ज़रूरी होती है। हम्म। हम्म, हम्म।
प्रोफेसर होते तो भी तो आप 60 में रिटायर होते, अभी जो आप अपना कंसल्टेंसी चला रहे हैं उसमें तो रिटायरमेंट एज नहीं है, 80 85 में भी आप कर सकते हैं।
हम्म। हम्म, हम्म। यू हैव वर्क. कईयों के पास वर्क नहीं है जो हमें लिख रहे हैं कि हम क्या करें आगे कुछ।
हाँ, नहीं, हाँ, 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 नहीं, नहीं, अभी अगर प्रोफेसर ने प्लान नहीं किया है पहले से तो कई बार दिक्कत हो जाती है, रिटायरमेंट के पास उनके पास कुछ करने को नहीं है।
हम्म। हाँ जी। हम्म। हाँ जी, हाँ जी।
अभी इन्होंने तो पहले से ही प्लान किया है वो छोटा सा भी जो भी सेटअप है वो बना हुआ है, सिर्फ वह सब उसमें उमंग उत्साह दे करके उसे करना है ताकि वो और भी आगे बढ़े।
हम्म। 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 आगे बढ़ जाए। तो आई थिंक, अ, ये चीज़ काफ़ी अच्छी है जो इन्होंने आपने भी बताई है। अनीता जी, आई होप कि हमने आपका क्वेश्चन आंसर कर दिया हो।
हम्म,
अ, नेक्स्ट क्वेश्चन जो हमें लिखा जाता है, अ, ये लिखते हैं कि, अ, इन्होंने नाम नहीं दिया है, एनोनिमस है।
हम्म, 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 ठीक है, हाँ, हाँ।
इन्होंने बस ये पूछा है कि, अ, I am working in M N C and I have achieved everything in my life, uh, whatever I had planned I have achieved, uh, but today I feel that I am stuck.
hmm, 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 हम्म, हम्म,
आगे मुझे नहीं पता what should I do, and I am stuck and I want a new aim in life, how should I go about it?
hmm, hmm. <laughs> ये बहुतों के साथ होता है, जिससे ऐसे लोग हैं ना, उन्होंने अपना नाम भी नहीं बताया।
हाँ, तो इन्होंने आई थिंक अपना नाम भी नहीं बताया है। हम्म।
हाँ, नहीं नहीं, इसीलिए नहीं बताया कि भाई लोग क्या सोचेंगे, है ना।
हम्म, हम्म। हाँ।
ऐसा बहुतों के साथ होता है। और स्पेशली ना जब आप बहुत कुछ अचीव कर लेते हैं ना, फिर लगता है अभी कुछ नहीं है।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। कुछ है ही नहीं।
रविंद्रनाथ टैगोर के लिए कहते हैं कि उनको नोबेल प्राइज मिल गया, फिर सोचा अभी करने को कुछ भी नहीं है, है ना, अभी आगे क्या।
अच्छा, हम्म। हम्म। हम्म, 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 बिल्कुल। हम्म।
हम्म, परंतु ये जो कर लिया तो यू शुड बी हैप्पी।
हम्म, हम्म।
और इन्हें हर लाइफ के फेज है, हमें समझना चाहिए।
हम्म, हम्म।
जो हमारे नहीं कल्चर में पहले बने ना कि भी 25 साल तक पढ़ाई करो, है ना, 50 साल तक गृहस्थी को संभालो, फिर अपने आप को डिटैच करते जाओ और फिर अल्टीमेटली आप संन्यास ले लो।
हम्म। हम्म, हम्म। हम्म। फेजेस हैं। हम्म। हम्म, हम्म, हम्म।
तो वो जो फेज है कि जिसमें अपने आप को डिटैच कर, उनको भी वो करना ही चाहिए।
हम्म, हम्म, हम्म।
और कहीं ना तो मुझे बहुत अच्छा, मेरे एक मित्र है, वो भी डॉक्टर है, गायनेकोलॉजिस्ट है, तो और ऐसा बहुत कुछ पढ़ते हो, तो उन्होंने कहा कि ये जो फेज है 50 से 75 का, कि 50 साल तक आपने सोसाइटी से बहुत कुछ लिया है ना, जैसे पढ़ाई की तो भी कई बार, जैसे हम डॉक्टर बने तो गवर्नमेंट ने हमारे पे बहुत खर्चा किया है, है ना, तभी एक डॉक्टर बनता है।
हम्म, हम्म, हम्म। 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 हम्म, हम्म। हम्म। हम्म, हम्म, हम्म। हम्म।
तो सोसाइटी ने आपको बहुत कुछ दिया, तो अभी 50 साल के बाद है ना वो सोसाइटी को आपको वापस देने का टाइम है अब।
वापस देने का, एग्जैक्टली।
तो अब अगर उनके पास सब कुछ है तो, तो सोसाइटी के लिए कुछ करो जिसमें भी आपकी पैशन है, या फिर सेल्फ डेवलपमेंट का कुछ पढ़ो।
हम्म, हम्म, हम्म। हम्म, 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 हम्म। हम्म, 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 हम्म।
और उल्टा अभी तो उनके पास टाइम है नहीं, अभी मैं भी ये सोचता हूँ, नहीं, मैंने काफी सोचा कि अभी इस समय हमको क्या करना, हम बहुत कुछ छोटा मोटा कर रहे हैं, परंतु मैंने यही सोचा कि अब सबसे बड़ी बात है कि विस्डम को एक्वायर करना है।
हम्म। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म, हम्म। विज़डम, हाँ जी, हाँ जी।
और इसीलिए हमने वो पूरी सीरीज स्टार्ट की, डेली विस्डम, छोटा छोटा, और वो प्रैक्टिकल है।
हम्म, हम्म, हम्म।
जो मैंने सोचा है तो नहीं, चिंतन करते करते जो विस्डम प्राप्त हुई वही हम वो डेली विस्डम में लोगों के साथ शेयर कर रहे हैं।
हम्म। बट भाई जी मैं ये समझती हूँ कि इनका बेसिक मेन एम ये है, ये कह रहे हैं कि अ, मेरे को आगे क्या करना चाहिए गोल वाइज, अगर मुझे नया गोल कुछ बनाना है, बिकॉज मैं अचीव कर चुकी हूँ जो मुझे अचीव करना था, बट अब मुझे कुछ नया करना है because I have become very stagnated in life, तो अब गोल कैसे प्लान करें नया?
हम्म, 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 हम्म। हाँ, हाँ, तो हम्म, हाँ, हाँ, वो भी हो सकता है, लेकिन मैं ये कहूँगा जो मुझे अगर पूछा जाए ये, तो मैं ये एडवाइस दूंगा कि भी अभी कुछ फाइनेंस के लिए नहीं करो, है ना, क्योंकि आपके पास है, आपने खुद बोला कि भाई मैंने अच्छा कमा लिया है, ऑटोमेटिक उसमें से कुछ पैसे मिलते तो कोई बात नहीं है, लेकिन अभी करो तो कुछ ऐसा कि जो सेल्फ डेवलप, आपको खुद को सेल्फ डेवलपमेंट में हेल्प करे।
हम्म। हम्म। ओके। हम्म, हम्म, हम्म। मन की तरफ लेके जाए, हाँ जी।
हाँ, फिर दूसरा कि भी सोसाइटी को हेल्पफुल हो।
हम्म, हम्म।
अब ये भी हो सकता है उनको एजुकेशन में कुछ करना है तो भी लेट नहीं है, नहीं सपोज चाहे कि मुझे पीएचडी करना है तो पीएचडी तो बहुत लेट करते ही हैं, उसमें कोई प्रश्न नहीं है।
हम्म, हम्म। हम्म। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हम्म।
नहीं, मेरे एक फ्रेंड है, वो चार्टर्ड अकाउंटेंट है, हाँ, तो उन्होंने, क्योंकि फिर तो तुरंत पीएचडी नहीं कर सकते, तो उन्होंने क्या किया मालूम है, एमए किया,
अच्छा। हम्म, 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 हम्म। अच्छा, ओके। हम्म, हम्म।
डिस्टेंट एजुकेशन से या कोई तरीके से उन्होंने एमए किया और अभी वो फिलोसॉफी में पीएचडी कर रहे हैं।
हम्म। अच्छा।
हाँ, तो ये पॉसिबल है ना।
हम्म, हम्म।
मुझे आश्चर्य हुआ जब ये बोला उन्होंने, तो उन्होंने कहा मेरा पैशन है ये तो, और सचमुच फिलोसॉफी में पीएचडी कर रहे हो अभी।
हम्म, हम्म। हाँ। हम्म, हम्म, हम्म। हम्म। तो आई थिंक, अ, ये चीज़ बहुत ज़रूरी है कि हमें हमारा स्टेट ऑफ माइंड बहुत ज़रूरी होता है, जो मैंने देखा है।
हम्म, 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 हम्म।
चाहे बाकी के लोग जो मर्जी कहें, whatever state of mind we have, it is the most powerful thing we have.
hmm, तो थिंग, हाँ, हाँ, हाँ।
अगर तो मेरा स्टेट ऑफ माइंड डिप्रेसिव है या मेरा स्टेट ऑफ माइंड, अ, बिल्कुल ही स्टक है, उसी के बेसिस पे मेरी पूरी लाइफ चलती है।
ना। हम्म। हाँ, इसमें तो दूसरा क्या होता है शिवानी बिन की कईयों को ना डिप्रेस्ड होने का लोग कारण ढूंढते हैं।
हम्म। कारण ढू- हाँ, मैं वही आपको बोल रही हूँ। अब इसमें अगर जैसे इनको पता है कि अचीव कर चुके हैं, what she can do, she can develop herself further in it.
हम्म। It many things are possible.
हाँ, कि अगर जैसे इवन, अ, अगर ये इन्होंने अपना प्रोफेशन तो नहीं लिखा, कोई भी प्रोफेशन है X Y Z, she can, uh, search courses उसी के लिए।
Hmm. Hmm, hmm, courses in that. हाँ, हम्म,
एंड अगर अपना कुछ side by side even as a hobby कोई बिजनेस स्टार्ट करना चाहती हैं, आजकल ऑनलाइन इतने ऑप्शंस हैं, so she can even get into that.
भी करना चाहे तो भी करे, हाँ। हाँ। True, true.
But something if she, if she wants to pursue even she can, uh, मेरे को ऐसा लगता है कई बार हम जब बहुत कुछ अचीव कर लेते हैं ना लाइफ में, then we should concentrate on our hobbies, जो हमेशा करना चाहते थे, मे बी डांसिंग है या सिंगिंग है, you can join some classes, gymming हो गई, anything which you want, but it is very important to keep yourself busy.
हम्म। करेक्ट, हाँ। हम्म, हम्म, हम्म। है। classes, हाँ, हाँ। One, true, true. Busy, हाँ।
हम्म।
और कुछ ये होना चाहिए कि मेरे पास कुछ करने को है, सवेरे उठे तो ऐसा नहीं कि अभी कुछ करने हम्म,
हाँ। फ्रस्ट्रेशन बिल्ड नहीं होनी चाहिए, नहीं तो फिर वो फ्रस्ट्रेशन ना आपकी बाकियों पे भी निकलती है, अपने पे तो निकलती है, जॉब भी आप अच्छे से नहीं कर पाते।
हाँ। हाँ, और अपना शेड्यूल बनाओ ऐसे कि भाई सवेरे उठा तो इतना टाइम मैं मेडिटेशन करूँगा, अभी एक्सरसाइज करूँगा, है ना, फिर कुछ मैं ये सेल्फ इम्प्रूवमेंट का पढ़ूँगा या कुछ ऐसा परस्यू करना है, फिर थोड़ा रेस्ट कर लिया, फिर से मैं ये ये करूँगा।
हाँ, हम्म। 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 हम्म।
तो तो उल्टा आपका है ना दिन पूरा स्मूथली बीतेगा और आपको अच्छा भी लगेगा।
होलिस्टिक ग्रोथ होनी चाहिए। हाँ। हम्म, हम्म।
दूसरे से कंपेयर नहीं करो कि मेरे एज के लोग ये ये कर रहे, चलो कोई कर रहा है, परंतु अल्टीमेट तो जो इनर सेटिस्फेक्शन है वही है, और वो मैं कुछ करूँ कि जिससे मुझे वो प्राप्त हो, है ना, वो फील गुड फैक्टर जिसको कहे ना, वो होना चाहिए।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म, हम्म। वही है, एग्जैक्टली। हम्म, हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हम्म।
चाहे आप कुछ बहुत प्रोडक्टिव कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, बिजी रहना जरूरी है।
हम्म। हाँ जी।
आप ऐसे ही आइडल करेंगे, फ्री रहेंगे, टीवी देखते रहेंगे, अखबार पढ़ते रहेंगे, तो वो बात अच्छी नहीं है।
हम्म, हम्म। ये एक चीज़ जो मैं समझती हूँ कि इवन अगर आप अपने पेरेंट्स या अपनी फैमिली से भी डिस्कस करें, they can also suggest something to you which you can always do.
hmm. हाँ, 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 हाँ।
कई बार ना हम बात ही नहीं करते हैं एंड हम इतने फ्रस्ट्रेटेड होते हैं, हम सीधा रिजाइन डाल देते हैं ऑर्गेनाइजेशन में, which is going to affect, because वो होता क्या है, अगली जॉब आपको मिली नहीं, आपने पहले ही रिजाइन दे दिया, it will be an issue.
करेक्ट। हाँ, हाँ, हम्म, हम्म, हम्म। करेक्ट, हाँ। हम्म, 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 हम्म।
ऐसा ही एक क्वेश्चन और भी है हमारे पास आगे कि जिसमें, अ, एक, अ, लेडी हैं, वो ये पूछती हैं कि मैंने, अ, एक ऑर्गेनाइजेशन में स्टार्ट किया था काम करना और उस ऑर्गेनाइजेशन में मैं बीटेक की कैंडिडेट थी, लेकिन बीटेक की कैंडिडेट होते होते मैंने एचआर में जॉब शुरू कर दी बिकॉज मेरे को रिक्रूट एचआर के लिए कर लिया गया।
हम्म, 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 हम्म। हम्म, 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 हम्म,
बट मेरी फैमिली मेम्बर्स ने मुझे ये बोला कि आपने बीटेक किया था लेकिन एचआर में आप चले गए, so it is not something good.
हाँ, हाँ, हाँ। hmm, hmm, hmm.
तो इसी फ्रस्ट्रेशन में मुझे लगा कि मैंने अपने साल वेस्ट कर दिए, I left my job and I came back.
हम्म, हम्म। हम्म, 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 हम्म।
तो मैंने, मैं ये चीज़ आई इधर भी कि बिना आगे की जॉब मिले आपने पहले ही अपनी जॉब छोड़ दी,
हम्म। क्या, हाँ, ये गलती, गलती है ये हो गई, और फिर क्या हो रहा है उसके कारण frustrate.
तो फिर she, she is feeling frustrated because उन्होंने एड-, एजुकेशन लोन लिया था, तो ये चुकाना भी है, तो उसका इनकम नहीं आ रहा है बिकॉज सोर्स ऑफ इनकम नहीं है।
हम्म, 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 हम्म। नहीं है, हाँ।
So how should she go about it कि सोर्स ऑफ इनकम, अ, भी नहीं है एंड जॉब भी छोड़ दी है, घर वालों ने, अ, सपोर्ट नहीं कर पा रहे हैं इतना, तो what should she do?
हम्म। हम्म, हम्म। करेक्ट, करेक्ट। हाँ, हाँ, नाम बोला है? नहीं, नाम भी नहीं, ठीक, ठीक, कोई बात नहीं।
नहीं, इन्होंने नाम नहीं लिखा, ये मेरठ से हैं।
हाँ, हाँ, तो अभी इनका भी यही है, ये जैसे दूसरों के लिए मैसेज है कि भी ऐसे छोड़ो नहीं।
हम्म। हाँ जी, हाँ जी। हम्म, हम्म।
अभी समझो आप एचआर में हैं तो भी अगर वो कंपनी में भी कुछ इंजीनियरिंग या उस, उनका जो भी फील्ड है उससे रिलेटेड अगर कुछ है तो भी आप उससे नज़दीक तो हो ही हो, चाहे आप एचआर, एचआर का काम कर रहे हो, लेकिन आप उस फील्ड में तो हो ही, कुछ आपको वहाँ नॉलेज आदि बढ़ सकता है।
हम्म। हम्म। एटलीस्ट सब सीख रहे हो। हाँ, हाँ, बिल्कुल। हम्म।
और नहीं भी है, सपोज ये भी हो सकता है कि वो कंपनी कुछ और ही कर रही है जिसमें आप एचआर की पोस्ट पर हो, तब भी तो उसको छोड़ना नहीं था।
हम्म। हम्म, हम्म, हम्म। हाँ, बिल्कुल।
करते हुए समझो कि भी जो फ्री टाइम मिलता है उसमें दूसरी जॉब ढूंढो, या तो कहीं छुट्टी लेकर के भी दूसरी जॉब ढूंढो, परंतु टोटली छोड़ना नहीं था।
दूसरी जॉब ढूंढो। हम्म। छोड़ना नहीं है, एग्जैक्टली।
एक लेवल ये आ सकता है ऐसे में कि भी आपने कोशिश की और आपको दूसरी जॉब नहीं मिली, लेकिन ये लगता है कि अभी मैं टोटली छोड़ के फुल फ्लेज एफर्ट करूंगी, बहुतों को मिलूंगी, कहीं ढूंढूंगी, तो शायद मुझे दूसरी जॉब मिल जाएगी, तो फिर व्यक्ति छोड़ सकता है।
हम्म। हम्म। हम्म, हम्म, हम्म। हम्म। हाँ।
तो वो वहाँ पॉसिबल है कि अभी थोड़े दिन में मिलने वाली है तो जॉब छोड़ दे कि भी 15-20 दिन में, एक महीने में मेरे को दूसरी जॉब, हाँ मेरे को दूसरी जॉब मिल नहीं, चाहे एक महीना घर में भी रह जाए, लेकिन तुरंत किया वो गलती की और अब उसका फ्रस्ट्रेशन हो रहा है,
हम्म, हम्म। नोटिस पीरियड होता ही है। हम्म, हम्म, हम्म। हम्म, हम्म, हम्म। हम्म, इम्पल्सिव डिसीजन, हाँ, इम्पल्सिव डिसीजन नहीं लेना चाहिए। इनफैक्ट किसी भी फील्ड में नहीं लेना चाहिए मुझे लगता है, क्योंकि वो जो रेपरकशन है, देखिए हम जॉब काफ़ी चीज़ों के लिए करते हैं, financial benefit, emotional benefit, identity हमें अपनी बनानी है।
लेना चाहिए। हम्म, हम्म, हम्म। हम्म, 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 हम्म,
तो जब हम एक जॉब छोड़ रहे हैं और दूसरी है नहीं, तो ये सारी चीज़ें इफेक्ट हो जाती हैं, which leads to frustration.
हम्म। करेक्ट है, Frustration ultimately,
So I think it was a wonderful conversation भाई जी। हमारे पास, अ, कुछ और भी क्वेश्चंस हैं जो कि हम आगे आने वाले एपिसोड्स में लेंगे।
करेक्ट है।
अभी के लिए I think हमने अपने दर्शकों के सारे क्वेश्चंस आंसर्स कर दिए होंगे, एंड I hope कि we are making, we are able to make a difference in their lives.
हम्म, हम्म। Life, correct.
Ji, thank you. Om Shanti.
Thank you. Om Shanti.
दर्शकों, अ, ऐसे ही हमें आप प्रश्न लिखते रहिए, हम अपने आने वाले एपिसोड्स में आपके ज़रूर इन क्वेश्चंस का आंसर करने की कोशिश करेंगे। हमारे साथ बने रहिए। omshanti.
अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें Zindagi Bane Aasaan, Brahma Kumaris Godlywood Studio, Shantivan, Abu Road. Call 8094913487.
ये मत कहो खुदा से मेरी मुश्किलें बड़ी हैं, ये मत कहो खुदा से मेरी मुश्किलें बड़ी हैं, ये मुश्किलों से कह दो मेरा खुदा बड़ा है। आती है आंधियां तो कर उनका खैर मकदम, आती है आंधियां तो कर उनका खैर मकदम, तूफान से ही तो लड़ने खुदा ने तुझे गढ़ा है। ये मत कहो खुदा से मेरी मुश्किलें बड़ी हैं, ये मुश्किलों से कह दो मेरा खुदा बड़ा है, मेरा खुदा बड़ा है, मेरा खुदा बड़ा है।
अग्नि में तप के सोना है और भी निखरता, अग्नि में तप के सोना है और भी निखरता, दुर्गम को पार करके हिमालय कोई चढ़ाए। लाएगी रंग मेहनत आखिर तुम्हारी एक दिन, लाएगी रंग मेहनत आखिर तुम्हारी एक दिन। होगा विशाल तरुवर वो बीज जो पड़ा है। ये मत कहो खुदा से मेरी मुश्किलें बड़ी हैं, ये मुश्किलों से कह दो मेरा खुदा बड़ा है, मेरा खुदा बड़ा है, मेरा खुदा बड़ा है, मेरा खुदा बड़ा है, मेरा खुदा बड़ा है।